प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को बहारी मुल्क से तो इतना खत्रा नहीं है जितना उन्हें अपने खुद के मुल्क से हैं क्योंकि नरेंदर मोदी की हत्या की बात खुले आम कहे जा रही है विचारधारा विरोध ठीक है मोधी विरोध भी ठीक है लेकिन अपने प्रधान मंत्री की हत्या की बात करना वो भी बेखौफ ये किसी भी लिहास से सही नहीं ठेराया जा सकता मंध्य प्रधेश में कांग्रेश के कदावर नेता और पूर्व मंत्री राजा पटीरिया की बोल बिगले तो उन्होंने प्यम मोधी की हत्या की ही बात कह डाली यूद का जब्सक्राइब यह आपकी जो गैरेंटी लिया है यह पीछे नहीं हटेगा और तमाम लोग यह जो बैठी है वो भी बात की जिट्के रहे हैं तो कर दो दो को पनवाश आदिवासियों को और अल्व संच्यकों का फारी जीवाश खत्री में हैं करता की उपेक्षा होती है और जो जीत होती है वो कारकरताओं की जीत होती है करता है तो युद्ध के मैदान पे कभी कोई युद्ध नी जीत है यह चाड़कड़ाई अजान साल पे लेकिया जो ने कह रहा हुँ जंद जो होती है जंद होती है एहिम्मत से साथ से चाड़किज साथ लो फिक ठाक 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 लगाओं फिक ठाक परणाब लो और जंद जारे होचती है उस जंद में बिजाए तुमारी होना है खेर जब वीडियो वाइरल हुआ तो मामले ने तूल पगड़ना भी शुरू कर दिया जब वीडियो मध्यप्रदेश के ग्रह मंत्री नरुत्तम मिश्रा के पास पहुचा तो उन्होंने मामले की गंभीरता को समझते हुए तुरत एफायाद दर्श करने के निर्देश देडाले अंसिक्ता मुसोलनी वाली रहती है जिस तरह से उनकी यात्रा में सुरा भासकर करहिया कुमार सुसान्त जी चल लाए है उससे भी इस पर्ट हो जाता है माननी बढ़ानमंत जी के खिलाब इस बेहर आपत्ती जैनेट बयान जो माननी पटेरिया जी ने किया है जब बात एफ आई आर किया गई तो राजा फटेरिया बाद को मैनेज करने में चुट गए उन्होंने कहा कि मेरे कहने का मतलब ये था कि मोदी को चुनाव में हराना ही उनकी हत्या होगी के कार्ड वित्रण में पवई के दोरान एक वीडियो जारी हुआ है जिसमें मुझे बताए गया है कि मैं मैं बोला कि मोदी की हत्या कर दो मैं गांधी को मानने वाला आदमी हूँ, गांधी की मानने वाला आदमी हत्या की बात नी कर सकता, वो वीडियो गलत तरीके से पेश किया गया है, मेरा कहने का आशा है था कि राजने देख चुनाओ शेत्र में उनको पराज़त जलाके इस देश का समिधान बचाओ, अलफ संक हत्या इंदा सेंस बोलकर कुछ बोला जो वीडियो में खेर साफ रिकॉर्ड नहीं हुआ जो भी है, लेकिन पिये मोदी की हत्या जैसे शब्दों को प्रयोग मिलाना ही बहुत बड़ा अपराद है जिस जगह पर पटेरिया ये विवादित बयान दे रहे थे, वहां कई लोग मौजूद थे मान लीजे, अगर कोई सिर्फिरा वहां होता और उसने इस बात को सीरियस ले लिया होता, फिर क्या होता? हलाकि होता तो कुछ भी नहीं, क्योंकि पियम मोदी जिस सुरक्षा घेरे में रहते हैं, उसके ना जाने कितने किलो मीटर तक कोई भी संदिग्द भटक तक नहीं सकता हमारे देश का समविदान हमें कुछ भी बोलने की आजादी देता है, लेकिन क्या उसका फाइदा उठा कर हम कुछ भी बोल सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, हमें एक दाइरे में ही रहना चाहिए और अपनी बात उसी दाइरे में ही मुकमल करनी चाहिए दुर्भा गिवश जो राजा पटेरिया ने नहीं किया अब पटेरिया पर क्या कारवाई होती है, ये देखना बेहत दिल्चस्प होगा डेस्क रिपोर्ट दिभाराट टीवी